तो आज की इस वीडियो में अपन खेलने वाले हैं new update. बहुत देर पहले ही आ गया था, हालांकि मैंने जो है उसको डाउनलोड ही नहीं किया था। हाँ, BGMI में ये डाउनलोड नहीं हो सकता, लेकिन अगर के आर वर्जन आपके पास है तो उसमें आप इसको खेल भी सकते हो, डाउनलोड भी कर सकते हो, सब कुछ कर सकते हो। तो इस वाली वीडियो में ये खेलने वाला हूँ। कहीं ना कहीं पुरानी यादें भी ताज़ा होने वाली हैं गाइज, क्योंकि वो जो फ्लैग आपके नाम के आगे देखने को मिलता था यार, एक अलग ही लेवल की सेटिस्फैक्शन देता था। और जब आप किसी और को मारते थे तो उसके नाम के आगे भी एक फ्लैग देखते थे, जैसे कि अभी मैंने मारा है, ये बंदा जो है चाइनीज़ है, तो ऐसे में जो है मज़ा आता था। लाइक बहुत एकदम लाइक जापान वापान और पूरा एकदम एशिया के लोग एकदम मिलते थे पूरा pubg में, जब pubg रहता था अपने टाइम पे। और हाँ, पाकिस्तान के बंदे रहते थे, जैसे कि ये बंदा आपने देख लिया। तो ऐसा लाइक हर कंट्री के लोग लाइक मेनली एशिया के है ना, तो एशिया सर्वर में एशिया के बहुत सारे लोग रहते थे, उनके साथ खेलने में मज़ा आता था यार। बाकी सारी कंट्रीज़ के लोग एक ही सर्वर में मिल के खेल रहे हैं, एक दूसरे को मार रहे हैं, एक अलग ही लेवल का कंपटीशन है। और जो लीडर बोर्ड है वो भी एकदम काफ़ी मज़ेदार रहता था, क्योंकि वहाँ पे ऐसा लाइक देखने को रहता था कि हाँ यार इंडिया के तीन बंदे हैं और ये इंडोनेशिया के तो बहुत लोग एकदम डोमिनेट ही करते थे भाई, वो वाली जो लॉबी रहती है उसको, तो मज़ा आता था वो वाला वर्जन खेलने में। फ़िलहाल ये अपडेट मैं खेल रहा हूँ, उसी मतलब थोड़ी सी याद सी आ रही थी टाइप का, और थोड़ा नया अपडेट भी खेलना था, तो चलो ये वाला वर्जन मैंने सोचा खेल लेते हैं। इसमें ये वाली चीज़ बहुत ख़तरनाक आ रखी है यार, लाइक ये मैंने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था ये ऐसा कुछ आएगा भी, और तगड़ी तगड़ी चीज़ें आ रखी हैं। बाकी जो ग्राफिक्स है वो भी थोड़े से मेरे को बेटर लग रहे हैं BGMI से, और game भी स्मूथ चल रहा है। बट आप देख रहे हो तो आपको थोड़ा सा फ़र्क महसूस हो रहा है कि नहीं, आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ। फिलहाल इस वाली वीडियो में देखना क्या ही तबाही मचाई तुम्हारे भाई ने। और एक चाइनीज़ टीम रहती है और भाई क्या ही गजब खेल रही थी वो, उसने जब अटैक किया ना मेरे पे। अच्छा गाइस, वीडियो के बीच में एक छोटा सा ब्रेक लेके आपको बताना चाहता हूँ कि आप सिर्फ एक रुपए में आईफोन 14 जीत सकते हो। जानते हो कैसे? अपनी क्रिकेट की नॉलेज का यूज करके। देखो 30 अक्टूबर को इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका का मैच गाइस, लेकिन उससे पहले डिस्क्रिप्शन में जाओ, डाउनलोड करो माई इलेवन सर्कल ऐप, और 30 अक्टूबर को India versus South Africa match के लिए अपनी टीम बनाओ, गिव अवे कॉन्टेस्ट ज्वाइन करो और आपके पास चांस है जीतने का एक ब्रांड न्यू आईफोन 14। देखो बात पता क्या है, इस कॉन्टेस्ट की जो एंट्री फीस है वो सिर्फ एक रुपए है, तो एक रुपए में आपके पास चांस है आईफोन 14 जीतने का गाइस। और ये कॉन्टेस्ट वैसे भी सिर्फ India versus South Africa match के लिए वैलिड है, तो मिस मत करना इसको। और उससे भी बड़ी बात ये सिर्फ मेरे सब्सक्राइबर के लिए वैलिड है, तो ये मेरे लिंक से ही एक्टिवेट होगा। बाकी कुछ लोग कह रहे थे कि यार हम तो फैंटेसी क्रिकेट इतने टाइम से खेल रहे हैं, कभी जीते ही नहीं है। तो देखो जिन ऐप्स पे आप खेलते हो गाइस उन पे कॉम्पिटिशन बहुत ज्यादा है, सो इस वजह से I personally recommend my eleven circle, क्योंकि गाइस यहाँ पे कॉम्पिटिशन सात गुना कम है और जीतने के चांसेस सात गुना ज्यादा बाकी एप्लीकेशन है। और सबसे बड़ी बात, टूर्नामेंट के हर मैच डे पे आप मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके तब बीस एसयूवी महिंद्रा थार भी जीत सकते हो। और एक स्पेशल ऑफर और है आप लोगों के लिए, मेरे लिंक से डाउनलोड करने पे बीस percent extra real cash direct आपके माई इलेवन सर्कल अकाउंट में मिल जाएगा। So link is in the description, download करो और अभी जाके अपनी टीम बनाओ guys India versus South Africa match के लिए सिर्फ माई इलेवन सर्कल पे।
अब यहाँ पे जो टीम थी यार, उनको तो मैंने निपटा दिया। इस ड्रॉप से मेरे को एक गन मिलती है जिसको कि मैं आगे जाके यूज़ करने वाला हूँ। मैंने सोचा यार ये वाली गन, इसका नाम मैं बार बार भूल जाता हूँ गाइस, एम जी थ्री, कभी मैं इसको एम सिक्स बोल देता हूँ, कुछ भी मतलब। खैर इस बंदे को निपटा दिया गाइस। और बाकी आप लोग मेरे को एक चीज़ बताओ यार, आप लोगों ने ये वाला अपडेट अभी तक खेला है कि नहीं? प्रॉबेबली खेल ही लिया होगा बाकी सब लोगों ने। और ये वाली चीज़ यार मेरे को बहुत ही सही लग रही है, इसको तो मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ। अब ये वाले मैच में ना गाइस एंड में देखना क्या ही सीन रहता है, इसी बैलून के साथ एक तगड़ी चीज़ करने वाला हूँ मैं। लेकिन तब तक अभी आपने देखा कि लास्ट मैंने अभी एक उस टीम को मारा था जिन्होंने जो है वो ड्रॉप चला रखा था। अभी एक और ड्रॉप गिर रहा है सामने, दिखा मेरे को। और यहाँ पे देखना अब इस टीम के ऊपर मैं सोच रहा हूँ कि रश ही कर दूँ क्योंकि दूर से तो होने नहीं वाला। अब मैं आया तो था रश करने, मैंने सोचा यार चलो बैलून का यूज़ करते हैं। हर जगह पे ये बैलून जो है काम नहीं आता है गाइस। मेरे को लगा थोड़ा सा तो चढ़ाई देगा मेरे को, ये लेज ग्रैब कर लूँगा, बट नहीं, फिलहाल सामने बंदा और इस बंदे को निपटा दिया हमने। अब इसको निपटाते यार मेरा कन्फ्यूज़न सा था यार यहाँ पे आते कि मतलब पता नहीं चल रहा है erangel पे खेल रहा है, कोई नया ही मैप लग रहा है बता। ये जो घर देख रहे हो ये बिल्कुल ही अलग है, erangel पे ऐसे टाइप का कोई घर नहीं मिलता है। ये शायद लेविक वेविक पे मिल जाएंगे आपको एक आधा, लेकिन वहाँ पे भी कुछ इस टाइप के घर नहीं मिलते हैं। जहाँ तक जितना मैंने खेला है उतना ज़्यादा नहीं खेला है हालांकि। अब यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस, फिलहाल यहाँ पे मेरे को कोई भी नहीं मिला तीनों घरों के अंदर। तो मैंने बग्गी उठाई, इस वाले पहाड़ पे आ जाता हूँ। तो ये पहाड़ भी नई नई ऐड किए गए हैं। फिलहाल बंदा सामने दिखा मेरे को, मैं देखता हूँ उसको, और हालांकि थोड़ा सा वो कवर में था बट शॉट्स लिए मैंने उस पर और निपटा दिया। बाकी मेरे को एक चीज़ बताओ यार, यही वाला वर्जन मैं कंटिन्यू रखूँगा गाइस या फिर BGMI खेलूँ, आप जो कहोगे वही चलेगा। सो इस वीडियो के अंदर कमेंट करके ज़रूर बताना कि मैं कौन सा वाला वर्जन जो है कंटिन्यू करूँ, नए वर्जन नए अपडेट्स खेलते रहूँ या फिर पुराना BGMI पे ही रहूँ, या फिर माइनक्राफ्ट के कुछ वीडियोस डालूँ, जैसे कि मैंने आज से एक डेढ़ साल पहले स्टार्टिंग करी थी, लेकिन उस समय बहुत सारे लोगों ने सपोर्ट करा भी और नहीं भी करा। तो बताना मेरे को माइनक्राफ्ट के भी कुछ गेम प्लेज अगर चाहिए। अब यहाँ पे जो है सामने वो बंदा देख रहे हो ना, उस बंदे ने मेरे ए डब्ल्यू में चिपका दी और अब पुश कर रहा है, और यार इस बंदे को भी निपटा दिया। तो उस टाइम पे गाइस जब हम pubg mobile खेलते थे तो लाइक इंडोनेशिया और चाइनीज़ लोगों का बहुत ज़्यादा खौफ रहता है यार, लिटरली वो आके गंदे तरीके से मार के जाते थे। कहीं ना कहीं वो थोड़ा बहुत डोमिनेट भी करते थे pubg mobile में, क्योंकि शायद उनके यहाँ पे जो है pubg थोड़ा सा पहले आ गया था, तो मतलब थोड़ा डोमिनेट टाइप के करते थे। इसलिए लाइक सामने अगर ऐसी लॉबी आ जाती ना इंडो लॉबी, और ऐसी लॉबी में जो है एक तो पिंग भी उतना अच्छा नहीं आता था, pubg mobile की बात कर रहा हूँ। बाकी अभी तो फ़िलहाल जो है सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, ऑलमोस्ट हर कंट्री के पास अपना अपना वर्जन आ गया। इंडिया के पास BGMI आ गया है, किसी के पास कोरियन वर्जन है, किसी का चाइनीज़ वर्जन है, अभी पता नहीं एक वर्जन तो और था गाइस, लाइक I think वो वियतनाम वर्जन था। तो बहुत सारे वर्जन यार pubg के घूम रहे मार्केट में बता।
खैर मैंने इस टीम के एक और बंदे को निपटा दिया गाइस। देख सकते हो बाकी सारी टीम जो है वो गाड़ियों में घूम रही है और कहीं ना कहीं वो एंगल ढूंढ रहे थे मेरे ऊपर, मैं भी एंगल ढूंढ रहा हूँ। अभी मैं इस एक नए एंगल पे आ चुका हूँ और ये गाड़ी वाले को ना वो दूसरा वाला यूएस वाला बंदा कुचल देता है। वो बेचारा नॉक पड़ा हुआ था, मैंने फिनिश चुराने की कोशिश करी उसकी पूरी, लेकिन जल्दी जल्दी में जो गाड़ी वाला मेरे पे पुश कर जाता है, मैंने सोचा इसको मारते हैं, बट मारना मेरे को ए डब्ल्यू से था, बट वो कुछ ज़्यादा ही क्लोज आ गया। और उसके बाद जो है गाइस यहाँ पे एक और टीम आ गई। अब यहाँ पे गाइस चाइनीज़ टीम का पुश हो जाता है मेरे ऊपर और देखना कैसे निपटाते हैं। तीन बंदे आ गए, इनके बैक टू बैक निपटा चुका था मैं, आखिरी बंदा। और नेट चेकआउट करना गाइस, अब मुझे नहीं पता नेट से बंदा मरा कि नहीं मरा, लेकिन सारे के सारे बंदों के किल मेरे को मिल जाते हैं। शायद इनका जो आखिरी बंदा था गाइस उसको किसी दूसरे चाइनीज़ बंदे ने दूर से मार दिया। तो बहुत दिनों बाद एक ऐसी लॉबी में खेल रहा हूँ गाइस जहाँ पे जो है अलग अलग कंट्रीज़ के लोग हैं। मेरा तो इंडिया वाला ही झंडा लगा हुआ है, बाकी तो भाई बहुत सारी कंट्रीज़ के लोग हैं यार, मज़ा आ रहा है ऐसी वाली लॉबी खेलने में। अब मेरे को वहाँ से ना पीछे से बड़ी थी वो जो टावर देख रहे हो ना आप, ये मेरे पीछे पूरा बड़ा सा टावर है, पता नहीं कहाँ से आ गया ये, लग भी नहीं रहा है कि लाइक erangel भी खेल रहा है आप, एकदम अलग ही लग रहा है यार ये वाला अपडेट। अब मैंने स्मोक किया, मैं बाहर जाता हूँ, मेरे का एंगल किसी दूसरे बंदे के ऊपर लेना था मेरे को, मैं उसी को मारने वाला था बट मेरे को पीछे से पड़ गई तो मेरा सारा प्लान चौपट हो गया। फिलहाल एक सिक्स एक्स मिला है, यहाँ पे आता हूँ मैं। अब इस बंदे को पुश करने आता हूँ और check out the head shot, easy निपटाया इस बंदे को। अब वापस उस टावर वाले को मारने के लिए जाना था मेरे को, बट यहाँ पे जो अलग ही फाइट में मैं इन्वॉल्व हो चुका हूँ। फिनिश कर देते हैं गाइस इसको। अब फिनिश करते मैं ये वाली गन पूरे मैच में यूज़ करने वाला हूँ मोस्टली। थोड़ा सा रिस्की रहने वाला है क्योंकि गाइज मेरे पे पड़ भी रही है और अगर एक पूरी टीम का पुश होता है, इसकी बुलेट खत्म हो गई तो आपको पता है रिलोड में कितना ज़्यादा टाइम लगने वाला है। तो ये चीज़ की एक दिक्कत भी आई मेरे इसके साथ, इस वाली गन के साथ। अब मेरे पे जो फायरिंग आई थी गाइज, उस बंदे को निपटाने का वक्त आ चुका है। स्मोक्स मैंने पाथ बना दिया था और इसके ग्राफिक्स मेरे को कहीं ना कहीं थोड़े से डार्कन से लग रहे हैं, लेकिन हाँ बेटर है मेरे हिसाब से। तो आप लोग थोड़ा सा फ़र्क नोटिस कर रहे हो। फिलहाल ये बंदा मेरे को पुश कर रहा है। अब इसको निपटाया, फिनिश करते हैं इसको गाइज, और फिनिश करते ही इसका टीममेट मेरे को मारता, ऑलमोस्ट फिनिश कर दिया था, मेरा पूरा गेम यहीं पे ख़त्म कर दिया था इस बंदे ने, बट कोई दिक्कत नहीं गाइज। एक और चीज़ का पुश आ रहा है मेरे ऊपर, थोड़ा पीछे हो जाता हूँ मैं। पुश तो नहीं आ रहा लेकिन पीछे से शायद गोलियाँ चल रही हैं और सामने से जो बंदा है वो उसका तो पुश आ रहा है। चलो इस बंदे को भी निपटा दिया गाइज। तो पीछे से जो मेरे को दिक्कत थी यार, अगर मैं गिर जाता ना गाइज यहाँ पे पीछे, मेरी एचपी इतनी थी कि नीचे गिरते ही जो फिनिश हो जाता मैं। सो जो कि बहुत एकदम मेरे को दुख सा होता है यार अगर मैं ऐसा हो जाता। फिलहाल वहाँ से निकलने के बाद जो है मैंने सोचा चलो अब काम करते हैं, गाड़ी से ना थोड़ा पुश करते हैं, बट जो मैं सोच रहा था वो वाले टीम ने वो कर भी दिया, उन्होंने मेरे पे पुश कर दिया, बट वो एक ही था और सही से लैंडिंग भी नहीं हुई बेचारे की, तो निपटा दिया इसको। थोड़ी सी लूट ले लेता हूँ इसकी मैं। अब जाना गाइस वो सामने जो आप देख रहे हो स्ट्रक्चर उसकी तरफ। तो यहाँ पे मेरे को एक बंदा स्पॉट हुआ था, जब मैं यहाँ पे थोड़ी देर बाद उसको मारने के लिए आया तो वो बंदा यहाँ से गायब। अब वो बंदा है तो आसपास ही, लेकिन कहाँ पे है कुछ ज़्यादा एग्जैक्ट आइडिया नहीं है। मैंने सोचा छत के ऊपर चढ़ जाऊँ इस गुब्बारे का यूज़ करके, लेकिन कुछ ज़्यादा काम का मेरे को लग तो नहीं रहा यार ये वाला गुब्बारा। मतलब क्या क्या काम कर सकते हैं हम लोग को कमेंट सेक्शन में बताओ गाइस इस वाले गुब्बारे से। हाँ थोड़ा सा अगर आप ढलान पे हो तो नीचे की तरफ जल्दी से आ सकते हो उड़ के, बाकी बहुत ज़्यादा इसका यूज़ मेरे को लग नहीं रहा, बट हाँ थोड़ी सी मज़ेदार चीज़ है जो कि कुछ हट के ऐड करी है pubg वालों ने। फ़िलहाल दो बंदे गाइस, एक बंदा कूद गया, एक बंदा अभी भी उसी के अंदर है। तो जो बंदा अभी भी उसके अंदर है उसको मैं टारगेट करता हूँ, कूदने वाला गायब हो गया शायद। अब मैं थोड़ा सा यहाँ पे ओपन में आता हूँ क्योंकि दोनों जो है उतर चुके हैं गाइस और मेरे सामने ही है। बस देखो गाइस कैसे निपटा दें इनको अभी, और I hope ये गेम प्ले भी आपको अच्छा लगेगा। एक मैंने फिनिश कर दिया गाइस और एक बंदा अभी भी बच रहा है। मैंने सोचा उसको ए डब्ल्यू मारते हैं, बट मेरे शॉट्स उतने अच्छे से कनेक्ट नहीं हो रहे हैं। लेकिन यहाँ पे जब मेरा शॉट नहीं लगा ना तो मैंने सोच लिया कि अब तो इसको ए डब्ल्यू एम से ही मारूंगा, ओपन में ही मारूंगा, और फाइनली इसको हेड लगता है। सप्रेसर पे थोड़ा सा सेटिस्फेक्शन मिलता है हेड लगने के साथ, मतलब आवाज़ आती है पुचक करके एकदम बढ़िया सा एकदम। और, और जो कार 98 है उसका भी साउंड काफ़ी एकदम सेटिस्फेक्शन वाला है। अब यहाँ पे ना मेरे को कुछ सुनाई देता है सामने, मैंने नीट फेंका वहाँ पे, बट क्योंकि आप मुझे वो सुनाई दिया तो ऑब्वियसली वो भी उतनी ही दूरी पे है तो उसको भी सुनाई दिया होगा, उसने चेंज कर लिया अपना रास्ता वहाँ से। मेरे को दो बंदे ओपन में भागते हुए दिखाई देते हैं यहाँ पे जब मैं आता हूँ। अब इन दोनों को निपटाने के बाद गाइज, दोनों तो नहीं लेकिन हाँ एक को तो वहाँ पे निपटा दिया मैंने, दूसरा वाला बंदा अभी भी शायद वहाँ पे हो सकता है। और एक बंदा जो यहाँ पे मेरे को लग रहा था वो भी मेरे को जो है कहीं ना कहीं बैक स्टेप कर सकता है। चलो गाइज दूसरे वाले बंदे को निपटा दिया। अब इधर जिस बंदे के ऊपर मैं नेट फेंक रहा था गाइज, उस बंदे से मेरे को मेन दिक्कत थी क्योंकि वो कहीं पे भी हो सकता था। अब वो जहाँ पे भी था गाइज वो बंदा ऑफलाइन पड़ा हुआ था और मेरे को पता ही नहीं था। मेरा सडनली chicken dinner हो जाता है जब वो जोन के बाहर ही मर जाता है। और I hope आपको ये वाली वीडियो गाइज अच्छी लगी होगी। खैर जाने से पहले डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड करो माई इलेवन सर्कल ऐप और जीतो ब्रांड न्यू आईफोन 14 और एक चमचमाती महिंद्रा था। मेरे लिंक से जाओगे गाइज तो फायदा ये होगा कि 20% एक्स्ट्रा रियल कैश मिलेगा, वो भी सीधा डायरेक्ट आपके माई इलेवन सर्कल अकाउंट में। So link is in the description और पिन कमेंट में भी दे दूंगा गाइज, डाउनलोड करो जाके। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.